हरे कृष्णा, मैं हूँ रीना शर्मा और आप सबका स्वागत है मेरी रसोई में। आज हम बनाने जा रहे हैं Mango milk shake. बहुत आसान है, तीन चार मिनट में ये बन के तैयार हो जाता है और बहुत टेस्टी लगता है। मैंगो तो सभी को पसंद है, लेकिन मैंगो शेक भी बहुत अच्छा लगता है। आप एक बार इसे बनाएँगे तो कई बार इसे बनाकर पिएंगे। गर्मियों में ठंडा ठंडा Mango milk shake बनाना और उनको भगवान को भोग लगाना और फिर ग्रहण करना बहुत ही अच्छा लगता है। एक बार ज़रूर बनाइएगा और देखिएगा कि आज हम किस तरीके से Mango milk shake बनाने जा रहे हैं। अगर आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ। तो आइए Mango milk shake बनाते हैं। Mango milk shake बनाने के लिए हमने एक ये मिक्सर का जार ले लिया है और इसके अंदर अब हम दो कप मैंगो डालेंगे। ये हमने इस तरह से पीसेस में आमों को काट लिया है और इन्हें अब हम इस जार के अंदर डाल देंगे। आम जो भी आपको पसंद हो वो ले सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है कि आप ये आम ही लें ये नहीं लें। आपको जो भी आम पसंद आते हैं आप वो आम से Mango milk shake बना सकते हैं। अब हमने सारे आम इस जार के अंदर डाल दिए हैं। इसके अंदर अब हम डेढ़ कप दूध डालेंगे। ठंडा दूध चाहिए हमें, बिल्कुल फ्रीज वाला, और उसे हम इसके अंदर डाल देंगे। तो डेढ़ कप हमने दूध डाला है इसके अंदर। थिकनेस आपको जैसी चाहिए उस हिसाब से कम या ज़्यादा आप दूध कर सकते हैं। इसके बाद इसमें पाँच टेबल स्पून हम shugar डालेंगे। मीठा भी आप अपने हिसाब से जैसा चाहें वैसा कर सकते हैं। अब थ्री स्कूप हम इसमें डाल देंगे बर्फ़। बर्फ़ डालने से ये अच्छी तरह से ठंडा हो जाएगा। अब इसे हम अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। एकदम ये अच्छे से ब्लेंड हो जाए इस तरीके से हमें इसे ब्लेंड करना है। और ये हमने अच्छी तरह से ब्लेंड कर लिया है। हमारा Mango milk shake बनके तैयार हो चुका है। ये देखिए, एक बार इसे हम चम्मच की सहायता से अच्छी तरह से घुमा देंगे और ये देख सकते हैं आप कि हमारा Mango milk shake कितना अच्छा बनके तैयार हुआ है। कलर तो जैसा आप मैंगो लेते हैं उस हिसाब से मैंगो का कलर आता है। कई मैंगो के कलर थोड़े डार्क होते हैं, उस हिसाब से थोड़ा डार्क कलर आता है। कई के लाइट होते हैं तो लाइट कलर आता है। अब इस Mango milk shake को हम ग्लास के अंदर ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो हम ग्लास के अंदर इसे डाल लेंगे और देख सकते हैं आप कि कितना सुंदर दिख रहा है और यकीन मानिए कि पीने में भी ये उतना ही टेस्टी बना है। तो गिलास के अंदर जितना आएगा उतना हम उस गिलास के अंदर डाल देंगे। थोड़ा और बचा है तो हम दूसरे गिलास के अंदर डालेंगे, यानी कि इतने मैंगो में से हमने दो गिलास Mango milk shake बनाया है।
और इसे थोड़ा सा गार्निश कर देंगे। वैसे ये ज़रूरी नहीं है, ऐसे ही पीते हैं, लेकिन अगर आपको अच्छा लगता है, थोड़ा क्रंच मुंह में आता है तो अच्छा लगेगा, इसीलिए हम थोड़े से कटे हुए बादाम, कटे हुए थोड़े से काजू, थोड़े से पिस्ता इसके अंदर डाल रहे हैं, जिससे कि ये पिएंगे उस समय हमारे मुंह में आएंगे तो अच्छे लगेंगे। इसे डालने के बाद अब हम इसे थोड़ा सा चेरी से सजा देंगे ताकि ये थोड़ा सा अच्छा दिखने लगे, इसीलिए मैं इनके ऊपर एक एक चेरी रख दूँगी। और ये तैयार है हमारा Mango milk shake बनकर बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो पहले ठाकुर जी को भोग लगाइए और उसके बाद ग्रहण कीजिएगा। बहुत अच्छा बनता है, बहुत टेस्टी बनता है, बच्चों को भी बहुत पसंद आएगा। थोड़ी देर इसे फ्रीज में रखिए और उसके बाद एकदम ठंडा हो जाएगा, उसके बाद आप इसे पीजिएगा। रेसिपी देखने के लिए धन्यवाद। हरे कृष्णा।